आज मैं मेरे green Aglaonema के बारे में बताऊंगी। बेसिकली Aglaonema इसके कलरफुल फोलिएज के लिए ही इतना पॉपुलर हाउस प्लांट है और इसको chinesevergreen भी बोला जाता है और इसका लो मेंटेनेंस के लिए भी ना लोग इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। गार्डनर्स जो इंडोर गार्डनिंग करते हैं उनके लिए बहुत वो पसंद करते हैं। ये मैंने ना मेरे तीन Aglaonemas आज दिखाऊंगी, तीनों ही मैंने फ्रेंड के घर से छोटा सा स्टेम और लीफ के साथ ले आई थी और वो इतना अच्छा ग्रो कर गया। ये वाला प्लांट आप देख सकते हो, ये मेरा मेरे साथ I think three four years से है और इसमें से आप देखो इससे offspring निकल आए हैं और पहले मतलब अभी और दो निकला है। अभी नवंबर का मंथ है और मेरी मैं साउथ में रहती हूँ तो यहाँ पे विंटर इतना ज़्यादा नहीं है, मतलब अभी टेम्परेचर twenty six, twenty four, twenty seven ऐसे होता है। तो अभी भी ये ग्रो कर रहा है। बिकॉज बेसिकली तो मोस्टली प्लांट्स विंटर में डॉर्मेंसी में चला जाता है, बट ये अभी भी ग्रो कर रहा है। सॉइल मैंने नॉर्मल porous soil जैसे बनाती हूँ ना, इसमें ऐसे ही सॉइल बनाया था, इसमें कोई स्पेशल कुछ नहीं बनाया था, बहुत इजी टू केयर था। और ये प्लांट भी मैं दोस्त के घर से ले आई हूँ, ये भी लेके आई हूँ बिल्कुल ही। ये दोनों मैं दिवाली और गणेश चतुर्थी इस दोनों के साथ मतलब टाइम में मैं लेके आई थी। ये बे लीफ है, इसका अभी भी कोई कटिंग है, इसका कोई रूट अभी तक नहीं निकला है, मे बी समर में निकलेगा। और ये आप देख सकते हो पानी में रखा था, ये मैंने बाद में लाया, दिवाली के टाइम लेके आई थी। और आप देख सकते हो ये अभी कितना अच्छा इसके रूट्स आ गए हैं। बेसिकली कभी भी रिपॉटिंग करो, कुछ भी करो ना, ट्रांसफ़र करो प्लांट को, तो समर में या स्प्रिंग में करना चाहिए, वो ग्रोइंग सीज़न है। बट uh, मैंने सोचा कि आज इसको मैं कर देती हूँ क्योंकि हमारे यहाँ पे डॉर्मेंसी प्लांट के इतने ज़्यादा नहीं है, हाँ थोड़ा कम हो जाता है, बट मोस्टली ना समर और स्प्रिंग में ही करना। ये वाला पॉट लिया मैंने, इसमें दो लगा लगाना है, नीचे काफ़ी होल है। और ये वाला जो सॉइल मैंने बनाया है ना, ये सिर्फ इसमें मिट्टी नहीं है, मैंने sand यूज़ किया है, perlite थोड़ा सा यूज़ किया है और vermicompost यूज़ किया, थोड़ा सा नीम केक पाउडर यूज़ किया है। और ऐश होता है जो मैं पूजा करती हूँ ना, उसका जो ऐश मतलब वो जो हवन का जो छोटे छोटे कप मिलते हैं उसका जो ऐश है वो भी मैं इसमें थोड़ा सा दे देती हूँ। और आप देख सकते हो ये वाला प्लांट मैंने यहाँ पे लगा दिया है। फर्टिलाइज़र मैंने जैसे ही बड़ा वाला प्लांट रेगुलरली मैं ग्रोइंग सीज़न में घर में जो liquid fertilizer बनाती हूँ वो यूज़ करती हूँ। एक ये और एक ये उससे पहले लाई थी, ये ये भी बहुत छोटा सा, छोटा पतला सा एक स्टेम था, नोट के साथ एक लीफ था। और ये भी फ्रेंड के घर से लेके आई थी। आप बोल सकते हो ये तीनों Aglaonemas मैंने कलेक्ट किया है, मैंने ख़रीदा नहीं है। और अब देखो इसका sand में कितने अच्छे से इसका रूट ग्रो किया है। मुझे मैंने जो एक्सपीरियंस किया ना कि अगर आप sand में कोई छोटा कटिंग और आ, कोई छोटा प्लांट लगा दो ना वो पानी से ज़्यादा अच्छा sand में ग्रो करता है और कोई इन्फेक्शन भी नहीं होता है और मतलब बहुत अच्छा रहता है sand में करना। और sand का sand में propagation मैं पहले भी एक वीडियो बना चुकी हूँ, मैं लिंक दे दूँगी। आप देखो इसके लीफ का जो शेप है तीनों का डिफरेंट है, अंदर का जो पैटर्न है वो डिफरेंट है और बहुत इजी टू केयर है। इसको अगर आप कोई अच्छे से वाइट कलर की कलरफुल कोई कंटेनर पॉट में रखोगे तो बहुत अच्छा लगेगा। और soil basically porous well drain soil में ये ग्रो कर जाता है, कोई भी सॉइल में ग्रो कर जाएगा। propagation आप stem cuttings से कर सकते हो या टोटल offspring लेके भी आप कर सकते हो। इवन अगर आपके स्टेम में सिंगल नोड और वन लीफ भी रहे ना, वो भी आप आराम से ग्रो कर सकते हो। तो एटलीस्ट ये ग्रीन वाले तो मेरे बहुत अच्छे से ग्रो हो गया है। और रिपॉटिंग छोटा प्लांट है तो छोटे पॉट में लगाओगे तो नेक्स्ट ईयर फिर से आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा। और ऐसे बड़ा प्लांट को ना दो तीन साल तो आप रख सकते हो आराम से। इसका दो साल होगा। इसका repotting last to last year किया था शायद, इसको रिपोर्टिंग नेक्स्ट ईयर मैं करूँगी। बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है, मतलब I am very happy with all this plants. इनको कोई शे मतलब कोई very really ideal for low light condition, क्योंकि मैंने देखा है इसको बड़ा वाला को मैं कहीं पे भी रख देती थी, बहुत अच्छे से ग्रो करता है। हाँ, और एक चीज़ होती है मिली बग के अटैक हो सकता है, तो मैं रेगुलरली neem oil स्प्रे करती हूँ, मतलब वीकली वंस ट्वाइस तो मैं करती हूँ। साथ में एक मैंने गार्लिक और ओनियन का जो जो पील्स है उसका पानी बनाया है, उसका उसको भी स्प्रे कर देती हूँ। और इसका लोकेशन, इसको डायरेक्ट लाइट बिल्कुल नहीं पसंद, इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट पसंद है, मॉर्निंग सनलाइट इसको बहुत पसंद है। तो आप अगर पॉसिबल हो तो आप मॉर्निंग सनलाइट मिले तो आप वहाँ पे भी रख सकते हो, अदरवाइज़ इसको east facing north facing balcony में आप रख सकते हो। ये मेरा कॉरिडोर है और यहाँ पे मैं रखती हूँ इसको, आप देख सकते हो। इस यहाँ पे ना इतना लाइट बिल्कुल नहीं मिलती है, मॉर्निंग के टाइम में मिल जाती है। मेरे कलरफुल ये थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको बाद में मैं शेयर करूँगी समर में। और ये मेरा ईस्ट नॉर्थ ईस्ट फेसिंग जो कॉरिडोर है उसमें मैंने इसको रखा। आप देखो कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है, मतलब इसको कोई प्रॉब्लम ही नहीं हो रही है। और कंटिन्यूसली मैंने इसको यहाँ पे रखा है। और ये मेरा लिपस्टिक है, पता नहीं इसको क्या हुआ है, इसको मैं ईस्ट बालकनी मेरे ओपन एरिया में रखा है अभी। और ये सारे आप देख सकते हो। आपको जस्ट लोकेशन का मैं आइडिया दे रही हूँ कि कितने इजीली आप ग्रो कर सकते हो। और ये छोटे-छोटे मैं ख़रीदती हूँ क्योंकि Aglaonemas के जो कलरफुल Aglaonemas होते हैं ना, वो काफ़ी कॉस्टली होता है, स्लो ग्रोथ भी होता है, तो मैं छोटे-छोटे ख़रीदती हूँ, सस्ता होता है। और ये जो अभी रिपोर्टिंग किया है उसके प्लेस है। ओके।